नमस्ते, अभिवादन आपका स्वागत है आप सभी का Happyinvestors के एक और नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज बात करेंगे मार्केट के बारे में। मार्केट में अच्छा खासा करेक्शन आने की संभावना है, इसे टाइम करेक्शन बोलते हैं, हेल्दी करेक्शन बोलते हैं। क्या 3rd wave से crash आएगा मार्केट में? बिल्कुल, इस बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। कौन से स्टॉक ऐसे हैं जो बाई करने रहेंगे इस गिरावट में। जैसा कि हमने, मैंने आपको पहले भी अपने वीडियोज़ में बताया था कि मार्केट अपने ऑल टाइम्स हाई पर है, तो अच्छा खासा करेक्शन दिखाने की संभावनाएं बन रही है और वैसा ही होने की संभावना है। मंडे, मंडे को अच्छा खासा करेक्शन आने वाला है मार्केट में और इस करेक्शन में अच्छे अच्छे स्टॉक्स होंगे जो हमें काफ़ी अच्छे अच्छे वैल्यूएशंस पर मिलेंगे स्विंग ट्रेडिंग के लिए। और वो कौन से स्टॉक्स होंगे और कब हमें बाई करना रहेगा, इस बारे में मैं आपसे इस वीडियो में बिल्कुल डिस्कशन करूंगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। तो बात करेंगे सब कुछ, क्या 3rd wave हमारी आएगी जब कोरोना की, तो ये मार्केट वापस से गड़बड़ाएगा जैसे कि फर्स्ट वेव में आया था, या फिर सेकेंड वेव की तरह इस पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा और मार्केट ऊपर ही ऊपर जाता रहेगा। क्या होगा, बात करते हैं इस वीडियो में। बात करते हैं क्या मार्केट की 3rd wave कैसी परफॉर्म करेगी, क्या 3rd wave से crash आएगा मार्केट में, क्या थर्ड वेव इम्पो-, 3rd wave responsible है मार्केट में crash के लिए या फिर कुछ और है। तो 3rd wave responsible market में नहीं है crash के लिए। मार्केट में जो भी अभी crash या फिर टाइम में हेल्दी करेक्शन आने की संभावना है वो इसलिए है क्योंकि अमेरिकी मार्केट्स जो कि डाउ जोन्स हैं वो पाँच सौ पाँच सौ पॉइंट्स तक नीचे जा रहा है मार्केट, और हमारी इंडियन मार्केट जो है वो अमेरिकी मार्केट के ऊपर ही जाती है। अगर अमेरिकी मार्केट ऊपर जाता है तो हमारी इंडियन मार्केट्स भी ऊपर जाती है। मान लीजिए ये इंडियन मार्केट्स है तो हमारी इंडियन मार्केट्स भी ऊपर जाती है। अगर अमेरिकी मार्केट नीचे जाता है तो हमारी इंडियन मार्केट भी नीचे जाती है। दुर्भाग्यवश यही सत्य है, यही सत्य घटना हकीकत है कि अमेरिकी मार्केट के ऊपर देश की हमारी मार्केट डिपेंडेंट है और हमारी ही देश के नहीं बाकी कई सारी डेवलपिंग कंट्रीज़ इकोनॉमीज़ है जिसकी अमेरिकन मार्केट के ऊपर ही डिपेंडेंट रहती है। अब यही रीज़न है कि मार्केट में मंडे को अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिलेगा और कुछ टाइम तक ऐसा संभावना है कि क्योंकि 3rd wave भी आ रहा है तो हमें एक अच्छे लेवल, एक अच्छा रेंज बाउंड मार्केट मोमेंटम दिखाए। ठीक, अब बात करते हैं मोमेंटम कैसा दिखाएगी। मोमेंटम ऐसा दिखाएगी कि हो सकता है वो रेंज बाउंड रहने की अभी फ़िलहाल संभावनाएं बन रही है। ना तो वो बहुत ऊपर जाएगा कि 16,000 को क्रॉस कर दे, 16,500 के ऊपर सस्टेन कर जाए, ना ही वो इतना नीचे जाएगा जिस टाइम पे कोरोना के फर्स्ट वेव के टाइम गया था उतना नीचे भी नहीं जाएगा। इस बार भी हमारी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमारी जो, अ, हॉस्पिटल की फैसिलिटीज़ और सब है वो काम कर रही है। फर्स्ट वेव के टाइम ऐसा था कि हम तैयार ही नहीं थे इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए और इसी वजह से हमारे देश में इकोनॉमिक इतना क्राइसिस आया। लेकिन जब बात आती है 3rd wave की और सेकेंड वेव की, तो हम अभी प्रिपेयर्ड है, फाइनेंशियली प्रिपेयर्ड है। फार्मा सेक्टर हमारा काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, फार्मा सेक्टर की कंपनीज वैक्सीन बनाने में काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन कर रही है। तो हमारी लॉन्ग लॉन्ग टर्म की जो स्टोरी है वो इंटैक्ट है, ग्रोथ स्टोरी हमारी इंटैक्ट है इंडिया की। बात हो गई 3rd wave की, तो 3rd wave से मोटा मोटा अगर मैं आपको कहूँ तो इतना इम्पैक्ट नहीं आएगा जितना फर्स्ट वेव का आया था। हाँ, लेकिन मार्केट कंसोलिडेट कर सकती है, मार्केट में थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिलेगा और ये करेक्शन हेल्दी करेक्शन है, इसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इसमें अच्छे अच्छे स्टॉक्स को चुन करके अच्छे अच्छे लेवल्स पर बाई करके बैठ जाना है। ठीक है, ये करना है हमें इस मार्केट के crash में। अब कौन से स्टॉक्स है जो बाई करना है, बात करते हैं इस वीडियो में कौन से स्टॉक बाई करना है। तो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कुछ स्टॉक्स मेरी पसंदीदा के, आप भी अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन ये मेरे सिलेक्टेड स्टॉक्स है जो आपको हमेशा अच्छा प्रॉफिट बना करके देंगे ही देंगे। मेरे सारे स्टॉक्स जो आपने अभी तक वीडियोस देखे हैं, जिन्होंने मेरे साथ मेरी सलाह के अनुसार अगर वीडियोस देखे होंगे और अपने इंडिया फाइनेंशियल एडवाइज़र को कंसल्ट करके अपने रिस्क पर इन्वेस्टमेंट किया होगा, वो आज अच्छे खासे प्रॉफिट में होंगे। मैंने उनको प्रॉफिट बुकिंग की भी सलाह दी है और नहीं दी है तो प्रॉफिट बुकिंग की सलाह देता हूँ। मार्केट में अच्छा खासा करेक्शन आएगा, वेट कर लीजिए और स्विंग ट्रेडिंग के लिए रेडी रहिएगा। मैं बता देता हूँ कौन से वो स्टॉक है जिसकी मैं बात कर रहा था। चलिए, स्वागत है आप सभी का Zerodha में। तो हाँ, सबसे पहला मेरा स्टॉक जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है हमारा सबका, मेरा पर्सनली एक्चुअली मेरा फेवरेट स्विंग ट्रेडिंग के लिए, जो कि हमारा राज दुलारा है आईटीसी। आईटीसी की मैं अगर मैं क्या बात करूँ स्विंग ट्रेडिंग के लिए, मैंने आपको पहले भी इस पर वीडियो बनाई थी, आप देख सकते हैं जा कर के। आईटीसी के लिए मैंने वीडियो बनाई थी। 200 के लेवल बहुत ही क्रूशियल लेवल है, मैंने तब भी बोला था कितनी बार इस स्टॉक ने हमें 200 का लेवल दिखाया है, 200 के लेवल पे हमें कितनी बार बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ का मौका दिया है बाई करने के लिए। तो बाई करने का ये भी एक अच्छा मौका है। क्यों? क्योंकि ये 200 पे अच्छा खासा सपोर्ट लेता है और इस बार भी ये सपोर्ट लेने ही आ रहा है। हर बार देख लीजिए आप 200 पे पास जब भी ये ट्रेड करता है तो उसके बाद एक अच्छा खासा हमें मोमेंटम दिखाता है। स्विंग ट्रेडिंग के लिए बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। गिरावट होगी, मार्केट में करेक्शन आएगा। ये स्टॉक हमें 200 के आसपास अवेलेबल अभी भी है। 204 कोई बड़ा अमाउंट और 200 कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन 200 के आसपास जब भी ये स्टॉक मिलता है आपको ग्रैब करना ही चाहिए, थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करना ही चाहिए इस स्टॉक में। चलिए बिना देर करते हुए बात करते हैं, छोटी वीडियो रखेंगे दूसरे स्टॉक की। दूसरा स्टॉक है हिंदुस्तान यूनिलीवर, मेरा दूसरा स्टॉक रहेगा। जैसा कि आप चार्ट पर देख सकते हैं, मैंने वनडे की कैंडल लगा करके रखी है। वनडे की कैंडल में इसको मैंने थोड़ा सा जूम आउट कर दिया है, तो स्टॉक आप अच्छे से ज़रा पर देख सकते हैं कि ये स्टॉक अभी अपने अच्छे खासे टेक्निकल रेजिस्टेंस पे अभी ट्रेड कर रहा है और मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आने की संभावनाएं बन रही है, जिसके वजह से अगर ये स्टॉक आपको 2000 से थोड़ा सा ऊपर यानी कि 2100 रुपये के आसपास, 2200 रुपये के आसपास मिलता है और एक ये सपोर्ट हो गया, दूसरा सपोर्ट ये हो गया 2000 रुपये का, अगर ये 2000 के पास मिलता है बिल्कुल Invest कीजिएगा। हिंदुस्तान यूनिलीवर बहुत ही अच्छी क्वालिटी का स्टॉक है, स्विंग ट्रेडिंग के लिए अच्छा मौका हो सकता है। मैंने आपको लेवल बता दिया, 2100, 2000 ये वाले लेवल्स हैं जहाँ पर आप बाइंग कर सकते हैं। थोड़े थोड़े अमाउंट में बाइंग करते रहिएगा। इन सारे लेवल्स पर अच्छा खासा रेजिस्टेंस अवेलेबल है और सपोर्ट, सॉरी सपोर्ट अवेलेबल है और यहाँ से वापस से बाउंस बैक आने की संभावनाएँ बन रही है। बात करते हैं तीसरे स्टॉक की।
बिरला सॉफ्टवेयर, बिरला सॉफ्टवेयर पे ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, मैंने आपको उसके बाइंग लेवल्स बताए थे कब आपको बाई करना चाहिए। मैंने तब बोला था आपको कि 350 के 320, 350, 340 ये सारे लेवल पर अगर आपको अवेलेबल होता है ये स्टॉक तो आप बिल्कुल बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन दुर्भाग्यवश ये स्टॉक मैंने सोचा था कि उसके नीचे पर आ सकता है, लेकिन अभी तक आया नहीं है ये स्टॉक, क्योंकि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी अपने अच्छे खासा डेवलपमेंट की ओर बढ़ रहा है। छोटी कंपनी का स्टॉक है तो इसमें काफ़ी ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज़ हैं। किसी भी गिरावट में अगर ये स्टॉक आपको मिल जाता है तो आप बाई कर सकते हैं। 350 का लेवल भी अच्छा रहता है। 350 से आप अपनी पहली एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं, फिर हर सपोर्ट पर, हर रेजिस्टेंस पर आप इसको बाई कर सकते हैं। बात करते हैं उसके लेवल्स की, तो लेवल्स की अगर बात की जाए यहाँ पर तो लेवल्स है तीन सौ बीस रुपये, तीन सौ पचास रुपये, ये सारे लेवल्स आपको बाई करने के लिए काफ़ी अच्छे हैं स्विंग ट्रेडिंग के लिए। और अगर ये स्टॉक आपको तीन सौ रुपये के आसपास मिल जाता है तो, तो भैया मौका छोड़िएगा ही मत। फ्यूचर इसका बहुत ब्राइट नज़र आ रहा है। बिरला ग्रुप की कंपनी है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बड़े तेज़ी से अपने प्रोडक्शन और बड़ी तेज़ी से अपना रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रही है ये। तो फ्यूचर में एक अच्छी खासी आईटी कंपनी के रूप में हमें ये नज़र आ सकती है। चलिए बात करते हैं एक और स्टॉक की। चलिए बात करते हैं इन्फोसिस की। इन्फोसिस है मेरा दूसरा एक और स्टॉक जिसकी मैं आपको बात कर रहा हूँ। अगर मार्केट में करेक्शन आता है तो ये स्टॉक तो आपको बाई कर ही लेना चाहिए। इसका रीज़न बताता हूँ क्यों। जब इसका बाईबैक आया था तो बाईबैक में कंपनी ने इसे सत्रह सौ पचास रुपये के आसपास, कुछ सत्रह सौ पचास का ही अमाउंट था शायद, सत्रह सौ मुझे याद है, सत्रह सौ था कि सत्रह सौ पचास था, मुझे ठीक से अभी याद नहीं है, लेकिन सत्रह सौ रुपये अगर पकड़ के चले फिर भी ये कंपनी अभी पंद्रह सौ नौ में अवेलेबल है। इस स्टॉक को कंपनी ने सत्रह सौ रुपये में बाई बैक किया था। बाई बैक का मतलब है सत्रह सौ रुपये में आपसे ख़रीदा था, रिटेल इन्वेस्टर से ख़रीदा था ये स्टॉक। तो सत्रह सौ रुपये से अगर ख़रीदा होगा तो कंपनी ने कुछ सोचा ही होगा, तो आज नहीं तो कल ये स्टॉक वाकई में सत्रह सौ रुपये को टच करेगा ही करेगा, तभी तो कंपनी को अपना हिसाब जो उनका इंट्रिंसिक वैल्यू था वो मिलेगा जिस पर उन्होंने बाई बैक किया था। तो यही रीज़न है कि मैं इस पर काफ़ी बुलिश हूँ। कोई भी टाइप की गिरावट इन्फोसिस में आपको मार्केट में करेक्शन आता है तो अच्छा खासा बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है, ग्रैब कीजिएगा इसे, बिल्कुल मत छोड़िएगा। बात करते हैं एक और स्टॉक में और इस वीडियो को क्लोज़ करेंगे। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, बाकी मैं स्टॉक्स आपके लिए लेकर के आता रहूँगा। आखिरी मेरा स्टॉक रहेगा तो आखिरी और मेरा सबसे मन पसंदीदा स्टॉक में से एक है ये I E X Indian Energy Exchange इस स्टॉक का नाम है। और ये स्टॉक बी एस ई के जैसा ही एक स्टॉक है जहाँ पर एनर्जी एक्सचेंज होती है, पावर के शेयर्स एक्सचेंज होते हैं, शेयर्स यानी कि पावर, पावर एक्सचेंज होता है, एनर्जी फॉर्म में सब चीज़ें एक्सचेंज होती है। तो हाल ही में अगर आप इस पर रिसर्च करेंगे तो काफ़ी आपको जानने को मिलेगा। उसका मैं अलग से डिटेल पर वीडियो बना दूंगा, आप सजेशन बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो।
अब बात करते हैं इस स्टॉक की, तो इस स्टॉक में भी अच्छा खासा मोमेंटम हमें शॉर्ट टर्म में देखने को मिल चुका है। तो मेरा ये स्टॉक काफ़ी पसंदीदा है क्योंकि 45 डिग्री के एंगल पर इसका चार्ट बन रहा है। और दूसरी बात यह है कि अभी ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है, अच्छा खासा कंसोलिडेशन मोड से आगे भी आया है। अब किसी भी टाइप की गिरावट इसके देखो मोमेंटम आया, अब ये स्टॉक वापस से यहाँ पे कंसोलिडेट रहा है। तो अब किसी भी टाइप का करेक्शन अगर हमें देखने को मिलता है तो बाइंग लेवल्स हमें इनिशिएट, किसी भी टाइप के डिप हमें मिलती है तो हर डिप पर बाई करने का इसमें अच्छा मौका हो सकता है। लॉन्ग टर्म में मुझे ये स्टॉक काफ़ी मल्टी बैगर लग रहा है, काफ़ी अच्छा रिटर्न अपने Investors को देने की क्षमता रखता है। चलिए, तो आई होप आपको हमारे ये वीडियोस में जो स्टॉक्स थे वो समझ आए होंगे, पसंद आए होंगे। बाकी मैंने आपको बता दिए हैं, बाकी और भी कई सारे स्टॉक्स हैं जो मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया है, उनमें भी आप बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढ सकते हैं। सपोर्ट और रेजिस्टेंस को देखते हुए मैंने आप वीडियोस देखे होंगे तो आपको अंदाज़ा आ जाएगा कैसे टेक्निकल analysis करना होता है। बाकी आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, वीडियो सारी फ्री में अवेलेबल है अच्छे अच्छे स्टॉक्स की। तो वीडियोस को जाते जाते लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हंसते रहिए, खेलते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Happyinvestors. तब तक के लिए बाय बाय।